नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आपका। दोस्तों आज हम बात करेंगे हेमेटोलॉजी एंड इम्यून सिस्टम से रिलेटेड वन लाइनर क्वेश्चन या फास्ट फैक्ट के बारे में अध्ययन करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपके लिए ऐसे वन लाइनर क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि प्रीवियस नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत बार पूछे गए थे और आने वाले जितने भी नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं जैसे कि NORCET, ESIC, DSSB और SGPGIMS, GMCH के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए क्लास स्टार्ट करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों फर्स्ट वन लाइनर क्वेश्चन की बात करें तो एक gastrectomy can cause pernicious anaemia due to the client's inability to absorb vitamin B twelve है। तो दोस्तों गैस्ट्रेक्टोमी के पेशेंट में हमें पर्नीशियस एनीमिया देखने को मिलता है क्योंकि उसमें विटामिन बी ट्वेल्व का अब्जॉर्बेशन नहीं होता है उन पेशेंटों में, जिसकी वजह से हमें पर्नीशियस एनीमिया देखने को मिलता है। यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, NORCET, ESIC, DSSB जितने भी नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम है सब में पूछा गया है। तो एक बार इसको फिर से आप ध्यान में रख लेना। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो next question, a client who had gastrectomy is at a high risk for developing anaemia. तो दोस्तों अगर किसी पेशेंट की गैस्ट्रेक्टोमी कर दी गई है या हो गई है तो उसमें सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि उसमें एनीमिया डेवलप होने के चांसेस रहते हैं। फिर बात करें anti nuclear antibody titre is commonly used as a screening tool for rheumatoid arthritis but it is not a diagnostic tool for rheumatoid arthritis. तो दोस्तों रूमेटॉइड आर्थराइटिस में जो हम सबसे पहले टेस्ट करवाते हैं वो होता है anti nuclear antibody test, ANA बोलते हैं उसको शॉर्ट फॉर्म में एएनए टेस्ट करवाते हैं। जो एएनए का टेस्ट करवाते हैं वो स्क्रीनिंग के लिए हम एएनए का टेस्ट करवाते हैं, नो ना कि डायग्नोस्टिक के लिए, ठीक है। फिर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है complete blood count, erythrocyte sedimentation rate and rheumatoid factors are all used as a diagnostic tool for the rheumatoid arthritis and are also used to monitor progress of rheumatoid arthritis और response to therapy. तो दोस्तों बता दूं, रूमेटॉइड आर्थराइटिस में हम मेनली तीन ब्लड इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं, जो सब सीबीसी, ईएसआर और रूमेटॉइड फैक्टर। इन तीनों से हम रूमेटॉइड आर्थराइटिस का ये डायग्नोस्टिक टेस्ट है और इन्हीं से हम पता लगाते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस का, और ये यही टेस्ट से हम प्रोग्रेस कर प्रोग्रेस का पता लगाते हैं कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस कितना प्रोग्रेस हो गया, कितना सीवियर है। और इन्हीं से हम पता लगाते हैं कि जो हम रूमेटॉइड आर्थराइटिस में थेरेपी या ट्रीटमेंट दे रहे हैं वो कितनी इफेक्टिव है थेरेपी है या कितना इफेक्टिव ट्रीटमेंट है। इन तीनों इन्वेस्टिगेशन से हम पता लगाते हैं। फिर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट एमसीक्यू है, in adult thrombocytopenia is indicated when the platelets count is below one lakh per ml। Thrombocytopenia की एक कंडीशन होती है जिसमें प्लेटलेट्स काउंट कम होते हैं। वो इंडिकेशन कब होता है? जब एक लाख से कम प्लेटलेट्स काउंट हमें ब्लड में या देखने को मिले तब हम उसको बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। फिर बात करें नेक्स्ट एमसीक्यू की या क्वेश्चन की, तो normal platelets count range from एक लाख चालीस हज़ार टू चार लाख पर एमएल। हमारे जो नॉर्मल प्लेटलेट्स काउंट है वो एक लाख चालीस हज़ार मीन्स वन लाख फोर्टी थाउजेंड से लेके फोर लाख के पर एम एल के बीच में हमें देखने को मिलती है। फिर बात करें दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है thrombocytopathy is a platelets dysfunction. Means एक कंडीशन होती है थ्रोम्बोसाइटोपैथी जिसमें प्लेटलेट्स का डिसफंक्शन हमें देखने को मिलता है। फिर बात करें नेक्स्ट एमसीक्यू की, तो next MCQ thrombocytosis is an excessive number of platelets. Thrombocytosis एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हमारी बॉडी में या हमारे रक्त में प्लेटलेट्स की जो संख्या है वो बहुत बढ़ जाती है, मीन्स चार लाख से ज़्यादा हो जाती है, उसको हम थ्रोम्बोसाइटोसिस बोलते हैं। फिर बात करें the classical symptom for thrombocytopenia are petechiae and bruising. एक थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कंडीशन होती है। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया मीन्स जो प्लेटलेट्स काउंट है वो एक लाख पर एम एल से कम हमें देखने को मिलते हैं ब्लड में। उसमें हमें जो सबसे ज़्यादा कॉमन जो साइन सिम्टम देखने को मिलते हैं वो होते हैं पेटिकाई और ब्रूसिंग सिम्टम हमें देखने को मिलते हैं। फिर बात करें दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो pancytopenia is a reduction in all blood cell. Pancytopenia एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जो ब्लड की जितनी भी सेल रहती है जैसे आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, इन तीनों सेलों में कमी देखने को मिलती है या ये तीनों सेल कम देखने को मिलती है ब्लड में, तो उसको बोलते हैं पेनसाइटोपिनिया। फिर बात करें idiopathic thrombocytopenic purpura and disseminated intravascular coagulopathy cause platelets aggregation and bleeding. तो दोस्तों एक दो डिजीज कंडीशन होती है, एक होती है I T P idiopathic thrombocytopenic purpura और D I C disseminated intravascular coagulopathy. In condition में क्या होता है, जो प्लेटलेट्स है वो एक, एक जगह एग्रीगेट हो जाती है और जिसकी वजह से हमें ब्लीडिंग देखने को मिलती है पेशेंट में, उसको idiopathic site idiopathic thrombocytopenic purpura और डीआईसी में प्लेटलेट्स के एग्रीगेशन की वजह से ब्लीडिंग होती है। फिर बात करें heparin associated thrombosis and thrombocytopenia may be suspected when a decrease in platelets count from two lakh thirty thousand M L to five hundred M L is noted in a client who has a coronary artery bypass graft surgery. तो दोस्तों बता दूं, अगर हेपेरिन एसोसिएटेड थ्रोम्बोसिस और या थ्रोम्बोसाइटोपिनिया हमें कब देखने को मिलता है, अगर किसी पेशेंट में दो लाख या ढाई लाख के बीच प्लेटलेट देखने को मिलती है। फिर नेक्स्ट हम देखें हेपेरिन डोज देने के बाद में वो पाँच हज़ार एम एल पर हमें नोटेड होती है थ्रोम्बोस प्लेटलेट्स, उसको हम बोलते हैं हेपेरिन एसोसिएटेड थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। ठीक है, फिर बात करें नेक्स्ट एमसीक्यू या क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट एमसीक्यू या क्वेश्चन है a xenogenic transplant is a transplant between two different species. Means हमें कोई दो डिफरेंट स्पेसीज के बीच में अगर कोई ट्रांसप्लांट होता है तो हम उसको जीनोजेनिक ट्रांसप्लांट बोलते हैं। जैसे कि ह्यूमंस में एनिमल्स का कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट करते हैं तो वो एक जीनोजेनिक टाइप का ट्रांसप्लांट है। फिर बात करें an allogenic transplant is between two humans. Allogenic transplant उसको बोलते हैं जिसमें दो ह्यूमंस के बीच कुछ भी ऑर्गन ट्रांसप्लांट हो या उसको हम एलोजेनिक ट्रांसप्लांट बोलते हैं। फिर बात करें a syngeneic transplant is between identical twins. Identical twins के बीच अगर कोई भी हमें ट्रांसप्लांट देखने को मिलता है हम उसको सिंजेनिक ट्रांसप्लांट बोलते हैं, सिंजेनिक ट्रांसप्लांट। ठीक है, ये थी आज की कंप्लीट क्लास। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो कमेंट, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और अगर आपको कोई भी पॉइंट या क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम कोशिश करेंगे आपको पूरा पूरा एक्सप्लेन करने की। Thank you very much.